मातरी शिशू मृत्यू दर्मे कमी लाने के लिए भारत का पहला MNCU बदाईू में खोला जा रहा है यहां जन्म के बाद तुरंत कंगारू मदर केर देने की स्विधा मुझूद रहेगी इसी काई में 30 बेड की व्यवस्था की गई है जिसकी मोनिटिंग लखना उसे की जाएगी इसमें कुशल नर्सिंग स्टाफ की नियुक्ति की गई है जो शिशू को कंगारू मदर केर देने के साथ साथ इसके प्रती जाग भूप में करेगी आज बदायू सांसत संगमित्रा मोर्या ने MNCU का लोकापंड किया साथ ही व्यवस्थाओं को भी देखा उन्होंने परदर्शनी में लगी पेंटिंग्स और मोडल को भी देखा और अपने अनुभव को विचारों को विजिटिंग रिजिस्टर पर लिखा इस यूनिट के बारे में संगमित्रा मोया ने बताया कि नवजाद शीशों के लिए कंगारू मदर केर का तरीका बहुत उप्योगी है इसी को ध्यान में रखते हुए बदायू में बनाया जा रहा है MNUI भारत का पहला यूनिट है जो इतने बड़िस्तर पर शुरू किया जा रहा है यह बदायू के लिए गर्व की बात है हमने बदायू में बहुत से नवजाद बच्चों को खो दिया है आगे से हम बच्चों को बचा लेंगे अब उन्हें खोना नहीं पड़ेगा केमसी का फिलफो में कंगारू मदर केर इसके तहट हम बच्चे जो वजन कम होता है या कई बार बच्चे होते हैं और हम उन्हें अलग रख देते हैं मा से दूर रखते हैं तमाम उनके इंदर बीमारियां उत्पनी होती है यह इसके माध्यम से हम बच्चों को सुरक्षित सीने से बच्चे को लगा करके रखना होता है मा हो तो मा अगर मा कहीं ब्यस्त है या उसको दिक्कत है तो पिता भी इसकी कंगारू मदर केर के माध्यम से पिता भी उसे बच्चों को जीवन दे सकता है सुरक्षित रख सकता है और पिता की अनुपस्थिती में ग्रैंट पै वजन भी इसके माद्यम से बच्चों में बहुत तेजी से बढ़ता है यह सर्वे में आया भी है साथ सो सिर्फ साथ सो ग्राम का बच्चा था जिसका वजन बहुत स्पीड में बढ़ा है तो निश्चित तोर पे जिससे हम लोग अनिभी होते हैं और खास करके बदाईयों के लिए तो यह एक वर्दान होगा क्योंकि बदाईयों में पिछले कुछ दिनों में जिस तरह से हम नौजा सिसु को खोई हैं हम उन्हें बचाने में सफल होंगे और लोगों के यहां के माद्यम से लोगों तक एक जागरुकता भी जाएगी कि हम जिस तरह से माँ और को एक साथ कर करके या परिवार को एक साथ में रख करके जहां हम उनको आपस में मजबूत करेंगे वहीं बच्चे को भी अंदर से हम मजबूत करके उसकी लबी आयू इसके लिए इसका हूँचा है प्रिश्क्राइब करें घंडे वाद